What is parenting? What is parenting? Parenting का मतलब ये नहीं है कि उन स्किल्स और टेक्निक्स को सीखा जाए जिससे बच्चों को सीधा या चेंज किया जा सके, बल्कि parenting का मतलब है पेरेंट्स अपने अंदर क्या क्वालिटीज़ पैदा करें जिसके नतीजे से, जिसके नतीजे के तौर पे बच्चों की परवरिश हो सके। नमस्कार, मेरा नाम मनिंदरजीत है, मैं एक एजुकेशनिस्ट हूँ और इसके साथ साथ मैं एक बहुत ही एंथुजियास्टिक parentingcoach भी हूँ। मैं आपको parenting की जर्नी के थ्रू लेते हुए, ले जाते हुए ऐसी कई चीज़ों के बारे में बताऊंगी जो हमें पता होने के बावजूद भी हम सिर्फ माइंडफुल नहीं रह सकते। parenting एक स्किल है, एक आर्ट है। ये हम सभी को लगता है कि हमें आती है, लेकिन हमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसी गलतियां हम कर बैठते हैं जिससे हमारे रिश्तों में, स्पेशली बच्चों के साथ हमारे रिश्तों में और बच्चों की आगे परवरिश में फ़र्क पड़ता है। आइए बात करते हैं आज ऐसी तीन चीज़ों की जिससे parenting इफ़ेक्ट होती है और बच्चों पे एक बहुत ही अलग तरीके का असर पड़ता है। आइए शुरू करते हैं। अगर आपके घर के बच्चे छोटे हैं तो आपके घर का माहौल ये फैसला करेगा कि आपके बच्चों की परवरिश कैसी है। जी हाँ, घर का माहौल। तो घर का माहौल एक फर्स्ट एनवायरनमेंट होता है जो बच्चों को मिलता है, एक बहुत ही सिक्योर एनवायरनमेंट जो बच्चे को कभी फील ही नहीं होने देता कि वो कहीं और है। उसे लगता है दुनिया जैसी है मेरे घर से शुरू होती है, यहाँ जो कुछ हो रहा है बाहर शायद ऐसा ही होता होगा। तो बहुत ज़रूरी बन जाता है घर के माहौल को, अपने घर के वैल्यू सिस्टम को आप किस तरह का रखते हैं। घर के माहौल से मेरा मतलब है घर का वैल्यू सिस्टम। वैल्यू सिस्टम मतलब हमारे घर में किन चीज़ों की इम्पोर्टेंस है, किन चीज़ों को इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती, किस चीज़ को करना अच्छा माना जाता है, किस चीज़ को करना बुरा माना जाता है। अच्छाई, बुराई, पढ़ाई लिखाई, खेल कूद, सबके बारे में सबकी सोच क्या है, ये डिसाइड करता है बच्चों का वैल्यू सिस्टम कि बच्चों का वैल्यू सिस्टम कैसा होगा। अगर हमारे घर में सिस्टम है जो ये कहता है कि पैसा ही सब कुछ है और बड़ों की, बुज़ुर्गों की बातें ही इसी तरह की होती हैं कि हमने आज कितना पैसा जोड़ लिया, आज हमारे पास कितना मनी आया है, mobiles, they talk about mobiles, they talk about cars, they talk about brands, they talk about materialistic thing, और इसको एक बहुत प्राउड तरीके से अनाउंस किया जाता है। तो आपको क्या लगता है बच्चों के वैल्यू सिस्टम में क्या चीज़ इनकलकेट हो रही है? यही हो रही है कि कामयाब बनने के लिए खूब सारा पैसा होना ज़रूरी है। तो मैं आपको ये बताऊं, पैसे के हिसाब से आप कामयाब इंसान तो बना लेंगे, पर इंसानियत के तौर पर वो कामयाब इंसान बच्चा बनता है कि नहीं, ये कह पाना बहुत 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 ही मुश्किल है। तो बहुत ज़रूरी हो जाता है वैल्यू सिस्टम घर में किस तरह की है। अब आगे बात अगर करें सेकंड की, तो वो है कि आपके घर के लोग कैसे हैं, क्योंकि लोग बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं बच्चे की परवरिश में। आपके घर के लोग कैसे हैं, लोगों से आजकल तो न्यूक्लियर फैमिली का सिस्टम हो गया है, अगर जॉइंट फैमिली है, न्यूक्लियर फैमिली है, तो उसमें लोग, आपके दोस्त, आपके फ्रेंड्स किस तरह का माहौल क्रिएट करते हैं। आपस में घर में जब लोग हैं तो उसमें कहीं कंपटीशन की भावना होगी तो बच्चे में वो कंपटीशन की भावना शुरू से आ जाएगी। अगर एक दूसरे की चुगली, निंदा करने की भावना है तो वो भी आ जाएगी। इसी तरह से घर के माहौल में अगर लेग पुलिंग है या एक दूसरे को नीचा दिखाना है तो आप समझ ही नहीं सकते आप बच्चों के मन में क्या इनकलकेट कर रहे हैं। और यही on the opposite side if we take another another situation कि घर की फैमिली इकट्ठे खाना खाती है, हंसते हैं, गाते हैं, they celebrate things together, they talk about it on a common platform, हर एक को एक जैसी इंपॉर्टेंस मिलती है, मेल फीमेल ईगोज बीच में नहीं आती हैं, तो उस घर में बच्चे ऑटोमेटिकली सोसाइटी के लिए एक इंक्लिनेशन फील करते हैं कि नहीं, सोसाइटी इज़ गुड। और अगर दूसरी तरह का माहौल बच्चों को दिया जाता है तो ऑटोमेटिकली बच्चे सोशली इनकम्पैटिबल डेवलप डेवलपमेंट कर जाते हैं ब्रेन में कहीं ना कहीं, because um, ये जो फीलिंग है ये डीप थ्रू उनके अंदर चली जाती है कि शायद सोसाइटी ऐसी है, सोसाइटी के नॉर्म्स ऐसे ही हैं। एंड जब वो बड़े होते हैं तो they imitate the same kind of behaviour which they have seen in their family, amongst the family member. वो अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने पीयर ग्रुप के साथ, आगे आने वाले रिश्तों में भी वो कहीं ना कहीं जैसा आप करते आए हैं और जैसा बच्चे देखते आए हैं वो कहीं ना कहीं वैसे ही बन जाते हैं। चलो आगे बात करते हैं अब थर्ड पॉइंट की। आज हम बात करेंगे सिर्फ घर के माहौल की, क्योंकि that environment is very important for children. घर से ही बच्चा सब कुछ सीखता है, उसकी फर्स्ट नींव ही घर है। तो अब हमने फर्स्ट बात की वैल्यू सिस्टम घर का कैसा है, सेकंड बात की हमने कि बच्चों घर में किसके साथ है, मतलब family members are also important. Now we'll talk about third thing which is also very important, that is घर की मेजर एक्टिविटी क्या है। घर की मेजर एक्टिविटी भी ये डिसाइड करती है कि आपके बच्चों का बिहेवियर किस तरह का होने वाला है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर घर में बड़े बुजुर्ग हैं और घर का रिचुअल है सुबह जल, जल्दी उठना, पाठ पूजा करके अपने घर का दिन की शुरुआत करना। एक्सरसाइज करने की रूटीन है, सुबह उठ के एक्सरसाइज करते हैं बच्चे घर के बड़े लोग। अदरवाइज़ ऐसा है माहौल कि घर में लिटरेचर को, कल्चर को, आर्ट एंड कल्चर को बहुत इंपॉर्टेंस दी जाती है। बुक्स पढ़ने का माहौल है बड़ों का, तो बच्चों में लिटरेरी एक्टिविटीज़, लिटरेचर के प्रति, म्यूज़िक के प्रति रुझान जिसको कहते हैं इंटरेस्ट, ऑटोमेटिकली डेवलप होना शुरू हो जाएगा। बच्चों के वैल्यू सिस्टम में ये चीज़ art, culture, literature automatically by default setting होती है ना, ऐसी हो जाएगी। और इस तरह का बच्चा जो इस तरह के माहौल में रह रहा है वो कभी भी आ, अपने कल्चर को नहीं छोड़ेगा और बच्चा बहुत ही ज़्यादा शांत स्वभाव का होगा, क्योंकि सुना होगा आपने कि जो कल्चर है और जो म्यूज़िक है वो बच्चों की मेंटल पीस को बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट करता है। आगे चलकर बच्चों की ज़िंदगी में कामयाब खुशनुमा हो, बच्चे कामयाब बने, खुशनुमा बने, इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि उसके पास खूब सारा पैसा हो तभी वो एक कामयाब इंसान कहलाएगा। ह्यूमैनिटी, हेल्थ, इंसानियत, बीइंग ह्यूमन, ये सब चीज़ें भी बहुत इम्पॉर्टेंट हैं। एक चीज़ जो मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगी कि घर में अगर मेन एक्टिविटी, अगर आपके घर की मेन एक्टिविटी स्क्रीन व्यूइंग है या टीवी व्यूइंग है, तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आप इस पर बहुत ध्यान दें। अगर घर के मेन एक्टिविटी शिद्दत से लोग यही कर रहे हैं, स्क्रीन व्यूइंग या मोबाइल व्यूइंग, तो ये डायरेक्टली बच्चे के फ्यूचर को इफ़ेक्ट करता है, क्योंकि वो घर में ये माहौल देखता है कि हर जना अपनी ही ज़िंदगी में अपने ही माहौल में खुश है। तो रिश्तों की कमज़ोरी आगे आने वाले टाइम में आप देखेंगे बच्चों में रिश्तों की कमज़ोरी होगी, एक दूसरे पे विश्वास नहीं करेंगे बच्चे, और इस कमी को आप कभी भी पूरा नहीं, this is an irreparable loss, irreparable, जो कभी भी ठीक नहीं होगा। स्क्रीन व्यूइंग एक गाइडेड एक्टिविटी होनी चाहिए मेरे हिसाब से, जो एक साथ देखी जाए। आजकल तो मैंने ये भी देखा है कि जितने ज़्यादा कमरे हैं उतनी ज़्यादा स्क्रीन्स हैं रूम्स में, which is again a not not a good activity. आप बच्चे को क्या इनकलकेट कर रहे हो? आप बच्चे को ये बता रहे हो कि अपनी दुनिया में अकेले मस्त रहना is the only thing that you can do. फिर जब वो आगे जाकर रिश्तों में कमज़ोरी आती है, इनकैपेबिलिटी इनकेपेबिलिटी आ जाती है, बच्चे रिश्ते नहीं निभा पाते हैं, तो आप फिर उन्हीं को देते हो कि तू ऐसा है, जबकि हमने ही शुरुआत में उसको इस चीज़ के लिए मोटिवेट किया, which is not good, it is very dangerous. Screen viewing एक गाइडेड एक्टिविटी होनी चाहिए, एक साथ सब जने देखें और उसमें घुसे रहना हर वक्त, हर वक्त 24 घंटे टीवी चला हुआ है घर का, बच्चे यही देख रहे हैं, तो दिस इज़ वेरी डेंजरस. मेरे हिसाब से घर के हर इंसान को फिजिकली एक्टिव होना चाहिए, जिससे बच्चों में भी वही वैल्यू इनकलकेट हो।
और स्क्रीन व्यूइंग से वो दूर रहें। आ, हम कहते तो हैं बच्चे बदल जाएं, but believe me, be the change you want to see. हमारे बच्चे वो कभी नहीं करेंगे जो हम उनसे करवाना चाहते हैं। हम कहते हैं आप करो, आप करो, बच्चे वही करेंगे जो हम करते हैं। तो इसीलिए be the change, change you want to see in your children. Stay tune, हम फिर बहुत जल्द मिलेंगे एक और वीडियो और एक और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye and have a great parenting. Thank you.